है गाईज वेलकम टू माई चैनल आइम एर फ्रिंड युवर टीचर निशा शर्मा कैसे हैं आप सब लोग आई होप युवाइज आर गुड जो बच्चे मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं मैं बता दू मेरा चैनल डेडिकेट है स्पेशल टीचिंग एक्जाम और हर्याना एचेससी एक्जाम तो हर्याना एचेससी एक्जाम और टीचिंग एक्जाम में हिंदी हमेशा आती है तो जो मैं हिंदी करवा रही हूँ इस इंपोड़ेंट फॉर हर्याना एस्टेट एक्जाम डी ट्रिपलेस बी एक्जाम के को मैं आपको समझाने जारी हूं हैर एक्जाम में कोशन जुरूर आता है तो तत्सम और तद्वो सबसे पहले तो होते क्या है यह शब्द विचार एक चेप्टर है उसका पार्ट है शब्द विचार आप हिंदी की प्लेलिस्ट में देख लिजिए मैं डिटेल से करवा रखा हो का मतलब क्या होता है परिवर्तन होना तत्सम मतलब एजटीज बने रहना माइंड में कोशन आता किस क्या एजटीज बने रहना किसके एजटीज बने रहना तो मिंस आपको पता है जो हमारी हिंदी है वो बेसिकली संस्कृत से निकली है तो हिंदी के जो संस्कृत हिंदी नाइडू भारत की कोकीला थी, अब कोकीला शब्द संस्कृत का है, हिंदी में तो कोयल होता है, सबको पता है, लेकिन मैंने लिख दिया, सरोशनी नाइडू भारत की कोकीला थी, तो कोकीला शब्द as it is हिंदी में प्रियोग हो गया, तो वो शब्द क्या बन गया, तच्सम, आपको पता जिसे ग्राम है दुग्द है तो ये जो शब्द होते है करपूर है तो ये शब्द कैसे होते है तत्सम लेकिन जब इनका रूप परिवर्तित हो के हिंदी में आता जैसे आम्र लिखा है आम्र का आपने आम लिख दिया तो आम तो क्या हो गया तत्भव रूप हो और अम्र क्या हो गया तत्सम रूप हो गया जैसे ग्राम क्या हो गया तत्सम वर्ड हो गया और गाउं क्या हो गया तत्सम नहीं होते तत्सम अब आपको एक्जाम में बहुत कंफ्यूजन होती है यार कौन सा तत्सम है कौन सा तत्सम है मैं तो बहुत कंफ्यूज हूं ठीक है तो कुछ पॉइंट्स मैं आपको बता रहे हूं जस इनको धान में रख लेना आपके तत्सम तद्वो ठीक हो जाएंगे कोशन तीन टाइप से आता है एक्जाम में तत्सम तद्वो का एक तो चार शब्द आपको लिखे देगा और शाडव में आपको यह मिले अक्षत्र श्र' वक्षत्र श्र तो अक्षयत्र अप्य श्र यह अपको जहां में मिलते हैं तो तो फा데भर तो एक तट्सम सब्द हो गया और विनका हंदी रूप हो बनाना पड़े मतब तर रूप बनाने को आपको कह दिया जाएं इनसे जुर तो आपने देखा इसके अंदर यह लिखा दिखा और आपको पता यह वला शब्द तो कौन सा होता है तत्सम लेकिन कह दे कि इसका तद्भाव रूप बनाओ तो जहां पर भी एक्षय होता है इसके तद्भाव रूप में परिवर्तित हो जाएगा क्या परिवर्तित हो जाएगा खै तो शीर का क्या बन गया खीर शीर का क्या बन गया खीर ठीक है अक्षर का क्या बन गया अच्छर यह ध्यान से देखले ना प्वेपर में आए वकुशन है अच्छर शेत्र का क्या बन गया खेत इंपोर्टन है याद रख लेना शेत्र में अ अच्छिका मक्षिका मक्षि अख्षोट अभी फिलहाल एस्टिट में आय था अख्षोट अख्रोट ठीक अख्षोट को क्या बोलते हैं अख्रोट तो पहला रूब आपको क्लियर है अक्षे त्रग्यों हाभी मिले तद सम्होगा जब आप इनका तद्वो कनवर्ट करना है वक्षे बगेरा को आप शेय और खेय में परिवर्तित हो जाएंगे जब यह शुरू के ओपनिंग में आते हैं बीश में आते हैं तो जातर खेय में चेंज होते हैं यह एक्सेप्शनल भी हो सकता है समझते हो न यह दो विंदी जो होती हैं तो वो शब्द आपसे पुशा दएगा तो वो तजम होईगा यह वह जब होता है तो शब्द तत्सम होता है और जब इसकातवा कंवर्ड होता है तो यह बहुत पड़ा है वानर यह दिख जाएं न तो यह तत्सम होईगा ठीक है लेकिन इसका मैं लिख दिया बंदर बै बन गया ना तो यह तदभो हो जाएगा तो आपको ध्या रखना बै वाले शब्द पेपर में आए तो तदभो होएंगे वै वाले शब्द पेपर में आएंगे तो तदभो होएंगे ठीक है जैसे वनिक वनिक बनिया ठीक है व बनिया वर्षा बरसाथ यह कोशन देखो अलग सा है यह चेप्टर के एचसे में आये था तो आप इसको याद कर ले ना उद्वर्तन उद्वर्तन का है उबिटन ये शब्द याद करना डिफरेंट नहीं हुद्वर्तन को हिंदी में बोलते हैं उबिटन विभा ब्या विभा वारा का तो बीना बकों ठीक करा गया ठीक है जोता है एक तो से जोता है स्वालस में जोता है तो यह ने वह तक्षा ह Deux रहीं तक्सम हेगा जैसे शामल शामल सामला शामल शामल तो शामल तो क्या है यह मख़्ी कहां से आगी और फैन मैंने क्यों बंद किया हुआ है कि बोहुत ज़ादा recording में ऐसे फैन घू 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 रिकॉर्ड हो जाता है और बच्चे कहते हैं वीडियो में बहुत साउंड आता है इसलिए और ज लूटल थी आपको दर्सन ही बन जायेगा ऐसे यही आपको दर्सन लिखा मिलेस लोगा तो यही वाला लिखेंगें क्योंकि कि संस्कृत के शब्द एजटीज हिंदी में पर्षलीथ है तबी तो वह तक्सम है ना तो यह हिंदी एजटीज लिखते हैं नेक्स री रिशी वाला और रच्छत्रग्य वाले यह समोते हैं जैसे रात्री मैं अभी पताए था च्छत्रग्य श्रेज जो संच्छ वेंजन होत ही वालो तो यह वाला थीक होता है द्यान रखना क्लियर यहां तक कि रूल इंक सुंहर है चन्दर बिंदू से रिलेटेड़ ज़ोप्ना नेक्स toel है वो कि से रिलेड है चंददर दूजब चंदर बिंदू सबको पता है ना चंदर बिंदू जब भी शब्द में होता है तो तदभाव होता है जैसे गेहूं मुहूं गाउं आख ठीक है ना चंदर बिंदू जब भी होता है तो किसके अंदर होता है तदभाव के अंदर होता है आधारे जब आजाता है तो आधारे व होता है तो तत्सम् competition है जैसे अमर्त है प्रश्टर है सूर्य है ईनार्य है तो यह जो टाइप में होते हैं तो सब किसके अंदर आते हैं तट सम्जडों में को सी उस्टा किसमें काफी बार होता है जसे के यूग जूग यूग जूग सस्टॉ छटा यूग जूग सस्टॉ छटा तो जैसे शोड़ में यह जैमे ठीक है धान रखना अनय को जिसको हम बोलते हैं अनय खली अनय जो है तत्सम होता है ठीक है अनय तत्सम होता है ठीक है अने जो है तच्सम रूप होता है और जो नहे होता है वो क्या होता है तद्वा रूप होता है जैसे देखो लक्षमण या अंगरखषक अंगरख़ा अजानम चरित चरित यह आ या तो गैस वैसे तो बहुत हैं बट आप इन रूल्स को भी कर लोगे तो तच्वन तद्वह easily लिए आप कर पाओगे सो होप आपको लेक्चर समझ आया है यदि समझ आया तो लाइक करना ना भूले अपने फ्रेंट्स के साथ शेर करें पहली बार चैनल देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर ले चैनल अच्छा लग रहा है तो हिंदी मौसली में क्लेर करवा चुकियों प बाई एक केर